नंबर के पीछे कोई कहानी है क्या?
हाँ जी, नंबर लिया है मैंने अलग से जी।
कितने का पड़ा ये आपको?
इस गाड़ी में जी अच्छा तो यही है कि महिंद्रा वाले ने मेरे से जी लाख रुपए प्रीमियम लिया था देने का। गांव का देसी घी है जी ये।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Avi008 पे। भाइयों, शौक बड़ी चीज़ है और शौक बड़ी चीज़ का एग्जांपल है अपने सामने ये महिंद्रा की थार। थार का कौन सा वेरिएंट रहने वाला भाई? Top of the line variant है ये। और यार शौक बड़ी चीज़ क्यों बोल रहा हूँ मैं, उसके पीछे भी रीज़न ये है कि भाई ये सिर्फ गेड़ी मारने के लिए गाड़ी ली गई है। और यार proper of four by four vehicle है ये। और ये रंग भी पूरा काला रंग है उस फॉर्च्यूनर की तरह। भाई सेम है, ऑनर सेम है इस गाड़ी के, हमारे जय भाई हैं। मैं जय भाई का welcome करता हूँ और इस गाड़ी के बारे में पूछते हैं क्यों ली, किस लिए ली, उसके बारे में फिर आप लोगों को भी डिटेल में बताते हैं। तो भाई मैं welcome करता हूँ गाड़ी के ओनर का। आओ भाई, ये हैं हमारे जय भाई। क्या हाल चाल है जय भाई?
बिल्कुल बढ़िया, आप कैसे हो?
बस बढ़िया। अच्छा यार ये गाड़ी क्यों ली?
ये गाड़ी भैया, ये गाड़ी वही शौक के लिए ली है ये तो।
अच्छा वैसे मुझे इसका नंबर वीआईपी से लग रहा है, नंबर के पीछे कोई कहानी है क्या?
हाँ। हाँ जी, नंबर लिया है मैंने अलग से जी।
कितने का पड़ा ये आपको?
ये मेरे को पचपन हज़ार का पड़ा जी।
पचपन हज़ार का।
हाँ जी।
तो कुछ वेटिंग वगैरह का सिस्टम होता है इस पर, कैसे ये आराम से मिल जाता है?
ये ना जी सीरीज़ चलती है अपनी, तो पिछली सीरीज़ में ख़त्म हो गया था, तो इसलिए मैंने छः महीने वेट करा था।
अच्छा अच्छा,
जब दूसरी सीरीज़ आई थी तो उसमें लिया था ये नंबर। ये मैंने टेम्परेरी नंबर पे चलाई थी।
छः महीने तक कैसे चला इस गाड़ी? क्या यार टेम्प्रेरी नंबर तो एक महीने तक के लिए वैलिड होता है।
अरे ऐसी कोई बात नहीं है,
<laughs> अच्छा यार भाई की एक गाड़ी और भी है, फॉर्च्यूनर फोर बाई टू, ये अभी लिए भाई ने, इसका भी वीआईपी नंबर आएगा तो उसका बताएंगे नेक्स्ट टाइम।
इसका वीआईपी नंबर आएगा जी।
इसके बारे में बात करते हैं यार। अच्छा इस गाड़ी में अच्छा बुरा क्या लगा? मेरा सबसे बढ़िया, मेरा फेवरेट क्वेश्चन है ये।
<laughs> इस गाड़ी में जी अच्छा तो यही है कि मतलब कहीं घुसा दो, कहीं कुदा दो ना, इस गाड़ी को फ़र्क पड़ता ना कुछ, और कहीं से भी निकल जाती है।
अच्छा।
वही जैसे मैं फॉर्च्यूनर की बात करता इसमें भी है कि ऊंची है तो बढ़िया कॉन्फिडेंस देती है चलाने का, रोड प्रेजेंस बहुत बढ़िया है।
हम्म।
मतलब बेसिकली मैं कोई भी गाड़ी लेता हूँ ना, मैं उसमें ये देखता हूँ कि मैं चलाने में कितनी बढ़िया लगती है।
हाँ।
अब जैसे मेरे पास पोलो है, पोलो की ड्राइव फील जिस लेवल की है, स्विफ्ट उस लेवल की नहीं भाग सकती।
अच्छा। बिल्कुल।
पर मेरे पास स्विफ्ट भी है तो स्विफ्ट जब चलाता हूँ, स्विफ्ट पोलो से ज़्यादा भाग सकती है, बट पोलो की जो ड्राइव फील है वो वहाँ प्लस कर देती है तो पोलो प्लस ही प्लस चली जाती है।
हाँ। अच्छा। <laughs> ये वाली बात तो है।
तो ये चीज़ है।
पर यार दुख है पोलो बंद हो रही है।
पोलो भैया 2019 में डीजल वाली बंद हो गई थी, और मैं डीजल ही कार लेता हूँ हमेशा।
हाँ खैर अब पोलो की बात नहीं करते।
हाँ जी।
इस गाड़ी के अंदर यार ओवरऑल कि कुछ काम वाम करवाया है क्या?
इसमें काम तो मैंने जी कुछ नहीं कराया। एक तो अपना इसमें मैंने बेस ट्यूब वगैरह डलवा रखी है, स्पीकर वगैरह चेंज है मेरे।
अच्छा बेस ट्यूब मतलब पीछे रख रखी होगी।
हाँ, और वाइज़र वगैरह लगवा रखे हैं जी मैंने इसमें।
अच्छा।
वो थोड़ा बेसिक बेसिक काम है।
हम्म।
अलॉय मैंने अभी इसके चेंज कराए नहीं थे कि मैंने कहा था अभी स्टॉक वाले थोड़ा अच्छी तरह फ्रूटफुली यूज़ कर लूँगा।
हम्म। हाँ हाँ।
अब इनसे थोड़ा भर गया मैंने, अब चेंज करा देंगे इन्हें।
अच्छा ये गाड़ी कब ली थी?
ये मैंने ली थी 2022 में।
कितनी चला दी लगभग?
मैंने ये चला दी, मेरे को अभी डिस्टेंस तो ऐसा सच याद नहीं है, मैं भी देख के बताता हूँ आपको।
बताओ यार देख के।
तो इतने भाई देख रहे हैं भाई, आप ये देख लो यार, काले रंग में यार मतलब कसम से कोई सी भी गाड़ी हो ना भाई, एक अलग ही लुक दे देती है। टोरा है मतलब बेसिकली देखा जाए तो।
भैया मैंने ये तीस हज़ार चला दी है एक साल में।
एक साल में। क्या बात भाई। <laughs> लंबा कहाँ तक गए सबसे?
लंबा जी इसमें ये मनाली भी जा चुकी है दो तीन बार, राजस्थान घूम आई है, दो बार राजस्थान चली गई है।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
अभी मैं रिसेंटली अभी राजस्थान ही गया था पिछले महीने, तो वहाँ पे पूरी डेजर्ट सफारी वगैरह सब करके आया हूँ इससे ही।
अच्छा। मज़ा आया इससे?
अरे बढ़िया, एक वही तो मैं कह रहा हूँ कि कहीं को दादा कुछ कर लो, कुछ नहीं बिगड़ता इसका।
कंफर्ट के मामले में कैसी है?
कंफर्ट जी कम है इसमें।
अच्छा। अच्छा, पड़ी कितने की थी ये
पड़ी मेरे को देखो जी है तो उस टाइम पे साढ़े सत्रह कुछ की थी ऑन रोड, पर मेरे को पड़ी साढ़े अठारह की।
ऑन रोड? ऐसा क्यों?
महिंद्रा वाले ने मेरे से जी लाख रुपए प्रीमियम लिया था देने का,
लाख रुपए प्रीमियम?
वरना कह रहे थे कि नौ महीने वेट करो तब गाड़ी मिलेगी।
ओ भाई, ऐसे ड्रामे भी हो रहे हैं भाई।
और क्या मतलब आप आप ये मानो कि मैंने सवा बारह बजे पेमेंट करी है तो शाम को पाँच बजे गाड़ी मिल गई है, नहीं तो यूँ कह रहे थे नौ महीने वेट करना पड़ेगा। और जैसे तो नौ महीने बाद दोबारा यूँ कहते थे जी अभी तो टाइम लगेगा, तो फिर इतना पागल कौन बने।
और बच्चा भी आ जाता है। सही है यार। अच्छा, जैसे मैं देख रहा हूँ यार, ठोक ठाक भी ठीक ठाक सी रखी है।
ये बस साइडों से ही थोड़ी लग लगा जाती है, क्योंकि ना अब जैसे अपनी फॉर्च्यूनर है उसमें तो सेंसर वगैरह है उससे पता चल जाती है, इसमें तो बस रिवर्स पार्किंग के ही है, क्योंकि ना ये थोड़ी बड़ी भी है और मेरी थोड़ी हाइट छोटी है, <laughs> कई बार अंदाजा नहीं लग पाता।
हम्म। हाँ। तो कैमरा नहीं है इसमें पीछे?
कैमरा है जी लगा हुआ है, बाद में लगवाया था वो तो मैंने, इसमें देते नहीं है।
व्यू अच्छा है वैसे, एवरेज है?
नहीं नहीं ठीक है व्यू, अपना काम चल जाता है बढ़िया।
अच्छा अच्छा। तो ये जैसे ये हार्ड टॉप है, इसमें सॉफ्ट टॉप का ऑप्शन भी आता है वो क्यों ओनली?
हम्म हम्म। सॉफ्ट टॉप का ऑप्शन भी आता है, बट सॉफ्ट टॉप इतनी मेरे को यूजेबल चीज़ नहीं लगी।
मुझे ऐसा लगता है शायद एसी की कूलिंग उतनी बढ़िया नहीं होती।
एसी की कूलिंग की बात भी है भैया, ऊपर से ना हमारे यहाँ जैसे मैं एनसीआर में रहता हूँ तो ना एनसीआर में अपनी धूल मिट्टी बहुत है, कहाँ खोल के चलाऊंगा उसे।
हम्म। वो भी रीज़न है।
और अब मैं अब आप खड़े हो यहाँ पे गाँव में हूँ, हवा चलती रहती है, वही गाड़ी को साफ करता ही रह जाऊँगा फिर मैं उसको खोल के मज़ा कब ले पाऊँगा।
हम्म। सही बात है।
हाँ जी।
अच्छा, ये गाड़ी इस गाड़ी से अच्छी लगी फॉर्च्यूनर से, या फिर वो अलग है ये अलग है?
अरे वो अलग है जी, ये अलग है।
वो क्रीम है और ये
वो क्रीम चीज़ है, ये अपनी है तो देखो वो होते हैं ना कॉलेज के लड़के की भाई उनको चाहिए कुछ ऐसा चलाने को कि रफ टफ सी चीज़ चाहिए हाथ में, वो चीज़ है।
हम्म। ये लोकल मक्खन है।
ये लोकल मक्खन है, <laughs> गांव का देसी घी है जी ये।
अच्छा, गांव का देसी घी है।
हाँ वो क्लैरिफाइड बटर है।
अरे वाह, ये ये परफेक्ट है।
<laughs>
अच्छा यार, इसमें कमी बता रहे थे पीछे वाले टायर में, क्या क्या कमी थी इसमें?
कमी ये इसके जो देखो जो ड्रम है जी, इसमें जंग लग गया साल भर में।
हम्म। अरे भाई, एक साल में कंपनी को दिखाया
हाँ जी। कंपनी को दिखाया जी, वो तो यही कि सर हो जाता है ये कर देंगे ठीक, पर हमें पता है कितना कौन क्या ठीक कर रहा है।
नहीं तो फिर इनको कुछ ना कुछ तो एक्शन लेना चाहिए ना, मतलब कैसे, या तो पेंट वेंट करके दें इसको।
अब जब नेक्स्ट सर्विस पे जाएगी तब इसको कहूँगा कि अभी मेरे वारंटी में भी है गाड़ी, तो मैं इसको कहूँगा ठीक करने के लिए।
अच्छा चलिए। अच्छा, जैसे प्रीमियम की बात चल रही थी तो प्रीमियम एक्स्ट्रा आपने दिया, तो वेट भी कर सकते थे आप, लेकिन मतलब क्या जल्दी चाहिए ही चाहिए थी, ये वाला मैटर भी था, क्या था?
हाँ जी। हम्म। मेरे को चाहिए चाहिए थी पहली बात तो।
हम्म।
और दूसरी बात ये कि अब एक आप छोटी सी बात ये सोचो, अब नौ महीने की वेटिंग पीरियड कह दिया, एक तो मेरे को गाड़ी अगर अब चाहिए तो मैं साल भर तक ये गाड़ी लेने का वेट करूँ।
वैसे यार महिंद्रा में वेटिंग बहुत लंबी लंबी है, मतलब सभी गाड़ियों में है दो तीन महीने की मैक्स टू मैक्स, बट यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा वो है।
बिल्कुल। हाँ जी। हम्म अब जैसे ये फॉर्च्यूनर के मैं बताऊँ आपको, ये कराई तो मैंने अक्टूबर में बुक थी, मेरे को लेनी नए साल में ही थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो मेरे से अक्टूबर में कह रहे थे कि आप ले लो।
हम्म।
लिटरली टोयोटा वाले ने मेरे को ये बात बोली कि आप ले जाओ, हमें कोई इशू नहीं है, बट हमें हमें था कि मैं नए साल में लूँ, मैं क्यों दो महीने के पीछे अपनी गाड़ी एक साल पुरानी कर लूँ।
बिल्कुल। अच्छा इससे एक चीज़ और यार, इससे हम माइलेज कितना एक्सपेक्ट कर सकते हैं?
तो फिर हाँ जी। माइलेज जी, माइलेज तो ये बराबर बराबर से ही है।
मतलब अगर ग्यारह बारह का ये दे रही है तो ग्यारह बारह की ये दे रही है।
ये हाईवे पे बारह से पंद्रह देती है, ये पंद्रह सोलह देती है हाईवे पे अगर तमीज़ से चलाऊँ तो। लोकल में वही इसकी दस ग्यारह बारह यही है।
तब कि ये 2.2 लीटर इंजन है और ये इसका है 2.8 है, और कंफर्ट इसमें ज़्यादा है फॉर्च्यूनर में।
टू पॉइंट एट है जी। हाँ जी। कंफर्ट रिफाइनमेंट उसमें ज़्यादा है जी।
ओके, सबसे बढ़िया क्या लगा इसमें?
सबसे बढ़िया, सबसे बढ़िया तो भैया वही इसकी ऑफ रोडिंग कैपेबिलिटीज़ हैं।
अच्छा यार एक चीज़ और जय भाई, ये बताओ इसकी जो विंडशील्ड है ना बिल्कुल क्रैक हुई पड़ी है बीच में से, देख लो भाई आप लोग भी।
हाँ जी।
तो ये कहाँ खुदाई थी?
ये वहीं राजस्थान गया था तब हुआ था जी।
अच्छा अच्छा, तो वहाँ मतलब क्या कुछ लगा था, कैसे हुआ था?
हाँ। वो जैसे हम डेजर्ट सफारी में कुदा रहे थे ना, तो एकदम धचकी सी लगती है जैसे बहुत ज़ोर से, तो उसमें हुआ था।
हम्म। वहाँ पे वैसे परफॉर्म कैसा किया इसने,
परफॉर्म परफॉर्म इसने बहुत बढ़िया करा वहाँ पे, कहीं नहीं।
अटकी उटकी तो नहीं? वैसे एक बात और बता दूं, भाई ने यार यहाँ पे भी चढ़ा रखी है गाड़ी।
हाँ जी।
अरे ये हाइट देख लो, 45 डिग्री से भी ऊंचा है। पूरी नहीं चढ़ी थी पर हाँ काफ़ी हद तक चढ़ गई थी, जैसे आप लोगों ने और ऑफ रोडिंग व्हीकल में देखा होगा, फिलहाल में नहीं दिखाने का, और वीडियोस देख लेना आपको दिख जाएगा। तो गाड़ी ना अंदर से भी दिखाओ यार, क्या क्या काम करवाया है इसमें।
आओ।
तो यार चलते हैं गाड़ी के अंदर। देखो यार जनरली ना ये गाड़ी आप लोगों ने वैसे तो देखी है, इसलिए मैं ऐसे ओवरव्यू नहीं दे रहा, बस एक ये है कि भाई ने क्या क्या एक्सपीरियंस किया है वो सब चीज़। तो दोस्तों ये है इंटीरियर, आप जानते ही हो। इसमें ये बताओ आप कि काम क्या करवाया है गाड़ी के अंदर।
हाँ जी। काम इसमें मैंने एक तो ये कराया, आर्म रेस्ट लगवाया अपना एक, पीछे थोड़ी सी लेदर की अपॉल्स्ट्री कराई थी, क्योंकि ना पीछे ये सब कुछ देते नहीं है, तो ये चीज़ कराई थी थोड़ी।
अच्छा, ओके ओके,
बाकी मैंने स्पीकर चेंज कराए भैया इसके।
अच्छा, क्यों स्पीकर अच्छे नहीं थे इसके?
ना, स्टॉक स्पीकर कोई क्वालिटी के नहीं थे,
मतलब अट्ठारह लाख रुपए देके भी सड़े हुए स्पीकर।
नहीं थे।
<laughs> अबे यार
तो बेस ट्यूब भी डलवा रखी है मैंने पीछे इसमें।
एक बार खोलना यार, बेस ट्यूब देखूं जरा।
हाँ आओ।
भाई बेस ट्यूब भाई ने यहाँ लगा रखी है, ये रहा। खैर यार ये बूट जो है ना ये है ही बेस ट्यूब के लायक, सामान तो इसमें आना नहीं।
नहीं सामान नहीं आता जी इसमें कुछ भी।
एक आध वो रख लो जो स्कूल वाला बैग होता है, बस ज़्यादा से ज़्यादा डफल बैग जिसे कहते हैं, हैं।
हाँ जी हाँ जी।
पर ये है जैसे कि बोला गेड़ी मारने के हिसाब से ही परफेक्ट है ये।
बस कि आप इसको लोकल यूज़ कर सकते हो। मैं भले ही कह रहा हूँ कि मैं मनाली ले गया या राजस्थान ले गया, बट मेरे को पता है ना मैं कैसे गया हूँ थोड़ा।
हाँ। काइंड ऑफ सेकंड व्हीकल अगर कोई रखना चाहता है तभी रखे।
हाँ। उसमें ऐसा है कि जैसे कि ना, जैसे वो गाड़ी है, आप उसको चला रहे हो, आप उसको डेली यूज़ में भी यूज़ कर सकते हो और हर तरीके से।
हम्म। बिल्कुल।
ये गाड़ी ऐसी होती है ना कि संडे टू संडे निकालनी है भाई, थोड़ा घूम फिर आए, चाय वाय पियाए जाके, थोड़ी वैसी चीज़ है।
हाँ। वही सब चीज़ है
हम्म, कि शौक की तरह से आप इसको रख सकते हो।
बस। पर यार ये कलर ना मेंटेन करना बहुत टफ है।
कलर मेंटेन करना टफ है। मैंने ना इस पर पीपीएफ कराई हुई है।
अच्छा कितने की पड़ी थी?
हाँ, वो मेरे को पड़ी थी पैंसठ हज़ार की।
सही पड़ गई यार।
हाँ जी, अब मैं उस पर भी कराऊंगा।
तो फर्क लगा उसका कुछ?
हाँ, फ़र्क लगा उससे काफ़ी।
अच्छा ऑटोमेटिक में और मैनुअल में कुछ माइलेज का फ़र्क आया?
माइलेज का थोड़ा बहुत डिफरेंस है, बहुत थोड़ा।
ना ना बहुत। चलो यार बढ़िया है, लेकिन ओवरऑल गाड़ी यार देखने में एक नंबर लगती है। अगर मैं दो शब्दों में पूछूं कि दो कमियां और दो अच्छाइयाँ, तो क्या क्या है?
हम्म। कमियां पहली चीज़ है थोड़ी क्वालिटी वाइज, कि अंदर और थोड़ी बेटर क्वालिटी और और भी कुछ दे सकते थे।
अच्छा।
और दूसरी कमी ये है कि सिर्फ दो ही दरवाजे हैं भाई, थोड़ी और बड़ी होनी चाहिए। भले अब फाइव डोर आ रही है, बट स्टार्टिंग से देते तो और बेटर होता।
फाइव डोर हम्म। लेकिन लुक तो कहते हैं कि इसका भी काफ़ी हद तक अच्छा लगता है।
अच्छा तो लगता है तभी ले रहे हैं भैया, नहीं तो हम लेते क्यों इतने पैसे, हम क्यों खर्च करते।
ऑब्वियस है बिल्कुल।
बट होने चाहिए थे स्टार्टिंग से फाइव डोर, ऐसा मेरा मानना है।
और दो अच्छाइयाँ?
अच्छाइयाँ ये है कि भाई साहब ऊंची बहुत है तो जम के भी चलती है।
ग्राउंड क्लियरेंस लगभग इसका और फॉर्च्यूनर का इक्वल ही है।
हाँ बराबर बराबर सही है।
220 225 ऐसी समथिंग है।
हाँ हाँ हाँ, इतना ही है जी, इतना ही है।
हम्म।
एक ये है इसमें खूबी, और दूसरी बात ये है कि वही जो मैंने स्टार्टिंग में बोला कि कहीं कुदा दो कहीं कुछ कर लो, कुछ नहीं बिगड़ता जी इसका।
अच्छा एक फुल टैंक में ये कितनी चल जाती है?
हम्म।
डीजल वेरिएंट है ना ये तो?
डीजल वेरिएंट है तो 700 किलोमीटर के करीब चल जाती है।
ओके 700 तो यार काफ़ी सही है।
हाँ, इतना निकाल देती है हम।
मतलब ये, लेकिन वो है जब हाईवे पे जा रहे हो, लोकल में तो मुझे लगता है
हाँ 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 हाँ, लोकल में तो अपना 500 600 इतना ही चलती है।
चलो फिर भी सही है यार।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
यार ओवरऑल देखो यार बहुत बढ़िया गाड़ी है, ठीक है।
मैं चंडीगढ़ गया था ना जी जब इससे, तो मैंने इस पे हाईवे पे 17 तक की एवरेज निकाल दी थी इससे।
हाँ तो यार और क्या लोगे इतनी बड़ी गाड़ी से, क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो, ठीक है यार।
<laughs> क्योंकि जी मेरी क्रेटा थी ना भैया, उसमें जब मैं उसको चलाता था तो क्रेटा की मैंने हाईवे से साढ़े पच्चीस की एवरेज भी निकाली हुई है, 80 की स्पीड पे मेंटेन करते हुए उसे।
हाँ। अच्छा। सही है यार।
कहोगे तो मैं फोटो दिखा दूंगा आपको, अगर ऑडियंस को प्रूफ चाहिए तो।
नहीं नहीं वो ठीक है यार। देखो यार ऐसा होता है जिसको मानना है वो मानेगा, ठीक है, जिसने चलाई होगी देखी होगी, जिसको नहीं मानना ना उसे आप कितने प्रूफ दे लो वो नहीं मानने का।
ठीक बात है, नहीं मानेगा, ठीक बात है।
हाँ बाकी भाई आप लोग ऑफेंड मत होना, ये कहने की बात है, और कहने की भी इसलिए क्योंकि ये जनरली देखा गया है यार, जिसको जो मानना है वो वही मानना चाहता है। तो भाई ये था इस गाड़ी का ओवरऑल रिव्यू, ठीक है। नंबर कितने का लिया से लेके गाड़ी कितनी चला दी तक और क्या खर्चा वर्चा आया वो सब मैंने बता ही दिया है। अच्छा सर्विस कॉस्ट नहीं बताई मैंने इसकी, सर्विस कॉस्ट कितनी आती है
सर्विस कॉस्ट इसकी आती है भैया आठ नौ।
यार? ये भी कोई ज़्यादा नहीं है,
इतनी आती है।
चलो भाई, तो ये था ओवरऑल भाई का इस गाड़ी को लेके रिव्यू, क्यों ली ये भी बता दिया, और बाकी ओवरऑल आपने देख ही रखी है गाड़ी। तो यार इसी के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं। और यार अगर आप चैनल पर नए हो यार तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। आप वीडियो ज़रूर देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हो, और यार लाइक ज़रूर करा करो वीडियो को, उससे यार मोटिवेशन मिलता है। तो यार इस वीडियो को एंड करते हैं, अपना ध्यान रखिए, टेक केयर, बाय बाय।